हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं for engineering mathematics BSc student statistics का एक नया टॉपिक है that is sampling theory. काफी सारे स्टूडेंट्स ने कमेंट किया कि सर इस पे वीडियो अपलोड करिए। सो आज मैं आपके सामने Sampling के बारे में डिस्कस करने वाला हूं और Sampling होता क्या है, क्या इसके टाइप्स हैं, ये सब हम डिस्कस करेंगे। तो स्टूडेंट देखिए, तो स्टूडेंट Sampling को समझने से पहले मैं आपको थोड़ा सा एक एग्जांपल देना चाहता हूं कि मान लीजिए आपको एक पर्टिकुलर सिटी के अंदर यह पता लगाना है कि कितने केसेस ऐसे हैं जो कि कोविड नाइनटीन के, मतलब कितने कितने लोगों को कोविड हुआ आज के लिए, राइट। तो यार ऐसा तो है नहीं कि पूरी सिटी में हर बंदे का आप यहाँ पे टेस्ट करने बैठोगे, तो आप क्या करोगे, एक Random सैंपल उठाओगे वहां पे, है ना। तो Random सैंपल उठा के फिर आप उन पर टेस्ट करोगे कि यार इनमें कोविड नाइनटीन के कुछ सिम्टम्स तो नहीं नजर आ रहे, राइट। तो जब भी हमारे पास कोई भी हम लोग Sampling करते हैं तो वहां पे सबसे पहले हमें कोई डेटा सेलेक्ट करना होता है एंड then उस पर हमें टेस्ट करना होता है, राइट। जैसे मान लीजिए एक छोटा सा एग्जांपल देना चाहता हूं कि आप किसी कपड़े की दुकान पे गए और आपको कोई कपड़ा लेना है, तो आप क्या करते हैं, कुछ पर्टिकुलर थोड़ा सा देखते हैं उसके बारे में कि यार अच्छा कपड़ा कैसा है, राइट। या मार्केट में कहीं आप दाल लेने गए, राइट, और आपको देखने कि यार दाल मुझे खरीदनी, तो आप क्या करते हैं, एक पर्टिकुलर छोटा सा उठाते हैं और देखते हैं अच्छा दाल कैसी है, then आप उसको खरीद लेते हैं। तो अल्टीमेटली हम क्या करें, पूरी जो भी हमारे पास दाल है, अगर दाल भरी हुई है तो हम सबको तो चेक करने बैठ नहीं सकते, हम पर्टिकुलर सैंपल उठाते हैं एंड then हम चेक करते हैं कि यार सही है या नहीं है। तो Sampling हमारे पास यही एक कंसेप्ट होता है कि जब भी हमें Sampling करनी होती है, सबसे पहले हमारे पास जो डेटा दे रखा है जिसके ऊपर हमें या Sampling करनी है या हमें उसका बिहेवियर पता करना है कि यार ये कैसा है, राइट। तो जो पॉपुलेशन होती है वो हमारे पास क्या होता है, लार्ज सैंपल होता है, राइट। उसके अंदर से हम कोई चीज उठाते हैं तो वो हमारे पास क्या होता है, सैंपल होता है, राइट। तो यहाँ पे सबसे पहले ये समझने की जरूरत है कि पॉपुलेशन और सैंपल दो वर्ड होते हैं जो कि Sampling में बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं, राइट। तो आपको जिसके ऊपर टेस्ट करना है वो जो हमारे पास एरिया होता है जिसपे आप टेस्ट करना चाहते हैं that is known as a population. और जिस चीज का आप टेस्ट करोगे उसका जो सैंपल आप चूज करते हो, है ना। मान लीजिए अगर आपको पर्टिकुलर सिटी में आपको यह पता लगाना है कि कोविड नाइनटीन के कितने केस हैं, तो आपने क्या करा, उस सिटी के पर्टिकुलर कुछ एरिया से लोगों को उठाया, तो जो हमारे पास सिटी है उसकी जो टोटल पॉपुलेशन होगी वो तो हमारे पास पॉपुलेशन हो जाएगी, एंड जो आपने सेलेक्ट किया, मान लीजिए दस लोगों को आपने सेलेक्ट किया, तो वो हमारे पास क्या हो जाएगा, सुन सैंपल हो जाएगा, राइट। ये आपको समझने की जरूरत है। अब सुन जो पॉपुलेशन के पैरामीटर्स होते हैं वो हमारे पास mu, sigma and sigma square से हम डिनोट करते हैं, ये आगे काम आने वाले हैं ना। इसको बोलते हैं पॉपुलेशन मीन, ये होता है पॉपुलेशन स्टैंडर्ड डेविएशन और ये होता है पॉपुलेशन वेरिएंस। अब जैसे पॉपुलेशन में से हमने सैंपल उठाया तो उसका जो मीन होता है उसको हम एक्स बार से डिनोट करते हैं, उसका जो स्टैंडर्ड डेविएशन होता है उसको स्मॉल एस से डिनोट करते हैं, और उसका जो वेरिएंस होता है उसको स्मॉल एस स्क्वायर से डिनोट करते हैं। ये आपको समझने की जरूरत है, है ना। और मैंने आपको यहाँ पे डायग्राम में भी समझा रखा है, सुनिए पूरा पॉपुलेशन है, इसमें से हमने छोटा सा एक सैंपल उठाया that is known as a sample. ये भी आप उस डायग्राम से समझ सकते हैं। सुन पॉपुलेशन को हम कैपिटल एन से डिनोट करते हैं एंड जो सैंपल होता है उसको हम स्मॉल एन से डिनोट करते हैं। ये भी आपको समझने की जरूरत है, जब हम आगे यूज करेंगे तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए, राइट। सो सुन बात करेंगे sampling and non sampling error. सुन जब भी हम Sampling करते हैं, पर Sampling का कोई परफेक्ट मेथड नहीं है, यहाँ पे गलतियां होने की संभावना बहुत ज्यादा रहती है क्योंकि आप पर्टिकुलर छोटा सा सैंपल लेके उस पर रिसर्च कर रहे हो और उसके हिसाब से आप पूरे पॉपुलेशन का बिहेवियर बता रहे हो कि राइट कैसा होगा, पर वहां पे एरर की संभावना होती है। और ये जो एरर होता है इसको हम क्या बोलते हैं, Sampling एरर बोलते हैं। Sampling एरर एग्जैक्टली होता है क्या है, जो पॉपुलेशन है और जो सैंपल है उन दोनों का जो डिफरेंस होता है, अगर डिफरेंस नहीं है, एक जैसा आ रहा, तो भैया फिर तो एरर है ही नहीं, और डिफरेंस आएगा मतलब वहां पे क्या आएगा, एरर आएगा। And this is known as a sampling error, है ना। तो जो Sampling एरर होता है इसको हम कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, क्योंकि भाई आपको अगर ये पता करना है कि एक पर्टिकुलर सिटी में कितने कोविड नाइनटीन के केस हैं, तो यार पर्टिकुलर कुछ लोगों पे टेस्ट कर पाओगे, भाई सब पे तो टेस्ट कर नहीं सकते, तो यार ये तो कंट्रोल करना हमारे हाथ में नहीं है, है ना, आप कंट्रोल नहीं कर सकते, है ना। This error come into the existence when the various sample are taken. जब हम अलग अलग सैंपल्स लेते हैं तब हमारे पास ऐसे जो एरर्स होते हैं उसके आने की संभावना रहती है। एक होता है हमारे पास नॉन Sampling एरर। इसमें नॉन Sampling एरर जो होते हैं ये मतलब सैंपल की वजह से नहीं होता है, राइट, है ना, इनको कंट्रोल किया जा सकता है। मान लीजिए अगर बाई चांस किसी जगह बारिश हुई और वहां पे खेतीबाड़ी में नुकसान हो गया, अगर वहां कोई सर्वे करने गया तो सर्वे करने गया और आपने पता करा कि यार अच्छा अच्छा इतना नुकसान हुआ, राइट, आपने करा, पर बाद में आपको पता पड़ा कि यार नहीं मैंने गलत डेटा ले लिया, तो आप उसको रिकरेक्ट कर सकते हैं, राइट। पर ऐसे जो हमारे पास नॉन Sampling एरर होते हैं ये छोटे साइज के सैंपल में पॉसिबल होता है ना। जब लार्ज सैंपल होता है तब हमारे पास इस एरर को मतलब हम पता नहीं लगा सकते, ये जो एरर होने की संभावना ज्यादा रहती है ना। पर जो छोटे सैंपल होते हैं ना, मान लीजिए एक पर्टिकुलर क्लास के अंदर स्टूडेंट्स के बिहेवियर की बात हो रही है, छोटा सैंपल है, आप पता कर सकते हैं ना, कोई छोटी गलती हुई तो उसको आप रेक्टिफाई कर सकते हैं, right. So such type of error is known as a non sample error, right. ये हमारे पास क्या होता है, नॉन सैंपल एरर होता है, and this can be control by the human, right, and the non sampling error are the systematic error, right. ये आपको समझने की जरूरत है। अब बात करेंगे सुन यहाँ पे Sampling के टाइप्स, है ना, और टेक्निक्स क्या होती है। तो सुन यहाँ पे जो हमारे पास Sampling की दो टेक्निक्स होती है, एक होती है probability sampling, एक होती है non probability sampling, राइट, है ना। मतलब probability sampling का मतलब हंड्रेड परसेंट Random वर्ड आएगा ना, किसी भी चीज को हम सेलेक्ट करेंगे तो रैंडमली सेलेक्ट करेंगे, बाय प्लान सेलेक्ट नहीं करेंगे ना। जब हम कोई चीज प्लान से करते हैं तो वो हमारे पास नॉन probability sampling होती है ना। जब हम किसी चीज को अनप्लान्ड करते हैं, Random करते हैं, तो वहां पे हमारे पास क्या आता है सुन, probability sampling आती है, राइट। तो ये क्लासिफिकेशन है Sampling का। सुन सबसे पहले मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि जो हमारे पास नॉन probability sampling होती है, राइट, वो कब होती है, जब सैंपल साइज छोटी हो हमारे पास, राइट। जब साइज छोटी होगी तो वहां पे आप प्लान कर सकते हो, राइट, है ना, क्योंकि आप पता लगा सकते हो कि एक चीज को देख सकते हो, है ना। तो ऐसे केसेस में हमारे पास जो सैंपल साइज होती है वो क्या होती है, छोटी होती है नॉन probability sampling में। और यहाँ पे बायसनेस होने की संभावना होती है ना। बाई चांस अगर आपने पर्टिकुलर छोटा सैंपल है, आपने कोई चीज पता लगाने की कोशिश करी तो वहां पे जो भी बंदा रिसर्चर है वो बायस हो सकता है, राइट। तो यहाँ पे बायसनेस होने की संभावना होती है। इसमें ये क्वालिटेटिव रिसर्च होता है, अगर आप बायस नहीं हो और आप बहुत अच्छे तरीके से वहां पे Sampling कर रहे हो तो बेहतर रिजल्ट आ सकते हैं ना, क्वालिटेटिव रिसर्च हो सकता है, right. Also as a non random sampling, इसको नॉन Random Sampling क्योंकि हम क्या करते हैं, प्लान करके करते हैं, राइट। अब बात करेंगे नॉन probability sampling के टाइप्स क्या क्या होते हैं। सबसे पहला जो टाइप होता है वो होता है स्नोबॉल Sampling. सुन, स्नोबॉल Sampling का मतलब क्या होता है, जैसे मान लीजिए अगर मेरे को किसी टॉपिक पर रिसर्च करना है कि यार आ, ऐसे कितने स्टूडेंट है जिन्होंने CSIR NET clear किया और क्लियर करने के बाद फिर पीएचडी ज्वाइन किया, ये मुझे पता करना। तो यार मेरे को पता नहीं है, तो मैं क्या करूंगा, मेरे कुछ स्टूडेंट्स हैं उनको बोलूंगा कि यार तुमने नेट क्लियर किया, तुम पता लगाओ कि ऐसे कितने लोग हैं जिन्होंने नेट क्लियर किया और उन्होंने पीएचडी ज्वाइन किया, तो वो बाद में पता लगाएंगे। तो अल्टीमेटली मैंने किसी को काम दिया, उनको फिर आगे किसी ने किसी को काम दिया, तो यहाँ पे नेटवर्क बनता है, right. So this type of sampling is known as a snowball sampling. So so next होती है हमारे पास Convenience Sampling. Convenience Sampling का मतलब होता है, वैसे नाम से पता पड़ रहा है कि आपके लिए कन्वीनियंट क्या है, राइट। जैसे मान लीजिए अगर मैं रिसर्च कर रहा हूं और मुझे वहां पे कोई रिसर्च मेथोडोलॉजी के लिए कोई मुझे पर्टिकुलर चीज के बारे में पता लगाना है कि यार ह्यूमन बिहेवियर क्या है मैथमेटिक्स को लेकर, राइट। कुछ लोग मैथ्स से डरते हैं, कुछ लोग मैथ्स से नहीं डरते हैं। तो मैं क्या करूंगा, मैं एक क्वेश्चन प्रिपेयर करूंगा और मेरे जो मिलने जुलने वाले लोग हैं उनको भेज दूंगा कि यार तुम भर भर के मुझे इसका आंसर बता दो, राइट। तो वो लोग मुझे अपने हिसाब से आंसर दे देंगे एंड then मैं अपने डेटा को एनालिसिस कर लूंगा। तो मैंने मेरे लिए मैंने क्या करा कि मेरे जो जानने वाले लोग हैं उनको भेजा और उनसे मैंने डेटा कलेक्ट किया एंड then उसके बाद उसको मैंने एनालाइज कर लिया, राइट। तो ये हमारे पास क्या होती है, this is known as a convenience sampling, right. कि मेरे लिए जो इजी टू एक्सेस था उसको मैंने कर लिया एंड पता लगा लिया, राइट। नेक्स्ट होता है सुन यहाँ पे कोटा Sampling. कोटा Sampling यहाँ पे क्या होता है कि अगर आप कोई पर्टिकुलर यहाँ पे रिस्ट्रिक्शन लगा देते हो कि नहीं ठीक है मुझे ये पता लगाना है कि यार मेल और अबव 40 एज के ऊपर मुझे यहाँ पे पता लगाना है कि इन लोगों का जो बिहेवियर होता है या लॉजिकल रीजनिंग इनकी क्या हो जाती है आफ्टर the forty as, तो अगर मुझे ये पता लगाना, तो मैंने क्या करा एक पर्टिकुलर कोटा डिसाइड कर लिया, राइट, कि यार मुझे इस इस टाइप के लोग ही चाहिए जिनके ऊपर मुझे यहाँ पे Sampling करनी। तो such type of sampling is known as a quota sampling. तो सुन जो नेक्स्ट है वो है पर्पसिव Sampling या जजमेंट Sampling. मान लीजिए एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं कि कितने किसान ऐसे हैं जो कि लोन लेते बैंक से और टाइम पे जमा नहीं करा पाते। अगर मुझे इसके बारे में रिसर्च करना है तो मैं क्या करूंगा, जितने भी बैंक मैनेजर्स हैं उनको सेलेक्ट करूंगा एंड then मेरा जो पर्पस उनको बताऊंगा कि मुझे ये पता करना, राइट। पर मुझे रिलाई करना पड़ेगा उन बैंक मैनेजर पे कि यार वो मुझे जो डेटा है एकदम परफेक्ट दे, राइट। तो इस टाइप की जो Sampling होती है वो हमारे पास क्या कहलाती है, सुन पर्पसिव Sampling या जजमेंटल Sampling कहलाती है। सुन अब बात करेंगे यहाँ पे probability sampling के बारे में। तो probability sampling हमारे पास यहाँ पे टोटल फाइव टाइप्स की होती है, जिसके अंदर simple random sampling आती है, Stratified आती है, Systematic Sampling आती है, Cluster Sampling आती है एंड मल्टी स्टेज Sampling आती है। सुन यहाँ पे बताना चाहता हूं कि जो probability sampling होती है कब यूज की जाती है, जब हमारे पास सैंपल साइज बहुत बड़ी हो, राइट, है ना। मतलब यहाँ पे बायसनेस होने की संभावना बहुत कम होती है और यहाँ पे जो भी हम सिलेक्शन करते हैं वो Random सेलेक्ट करते हैं। किसी भी यहाँ पे जो सैंपल होता है उसके सेलेक्ट होने की प्रोबेबिलिटी क्या होती है, हमेशा इक्वल होती है, राइट, इक्वली लाइकली होता है, क्योंकि वहां पे कोई प्लान नहीं कर रहे हो आप, राइट। तो ये ध्यान देने की जरूरत है। यहां पे सबसे पहले बात करेंगे हम यहाँ पे simple random sampling के बारे में। तो each item has equal chance to be selected, right. मान लीजिए अगर आपने यहाँ पे ये पता लगाया कि कोई स्कूल है, वहां पे बच्चों की जो मैथमेटिक्स है वो किस टाइप की, उनका जो एप्टीट्यूड लेवल है वो किस टाइप का है, तो आप क्या करेंगे वहां पे रैंडमली कुछ बच्चों को सेलेक्ट करेंगे एंड then उन पर आप काम करेंगे, राइट। तो ये जो Sampling होती है ये हमारे पास क्या होता है, सुन simple random sampling कहलाती है। Here the selection of item completely depends on the chance और प्रोबेबिलिटी। यहां पे हमने रैंडमली सेलेक्ट किया, कोई प्लान करके सेलेक्ट नहीं किया कि नहीं हमें टॉप स्टूडेंट्स चाहिए स्कूल के, ऐसा नहीं है ना। हम यहां पे अनप्लान्ड करके जो भी रैंडमली बात करेंगे, राइट। तो such type of sampling is known as a simple random sampling. सुनिए, दो टाइप की होती है, विथ रिप्लेसमेंट भी यहाँ पे आती है और विदाउट रिप्लेसमेंट भी आती है। इनके बारे में हम पूरा डिस्कस करेंगे, पूरा एक वीडियो में लेके आने वाला हूं जहां पर इसकी जो मेथड्स है उसको भी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट हमारे पास आता है अगला, वो होता है Stratified sampling. Stratified sampling क्या होता है, जो भी हमारे पास पॉपुलेशन होती है उसमें से हम सैंपल लेते हैं और सैंपल को चार अलग अलग पार्ट में यहाँ पे क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं, चार ग्रुप में डिवाइड कर लेते हैं। फिर हम क्या करेंगे, कुछ यहां से लेंगे, कुछ यहां से लेंगे, कुछ यहां से लेंगे, कुछ यहां से लेंगे और फिर उससे हम सैंपल बनाएंगे, राइट। एंड then फिर उस पर हम बात करेंगे। इस टाइप की जो Sampling होती है वो हमारे पास क्या कहलाती है स्टूडेंट, Stratified sampling कहलाती है, राइट। तो ये आपको समझने की जरूरत है। तो स्टूडेंट इसका हम एग्जांपल ले सकते हैं कि मान लीजिए किसी पर्टिकुलर स्टेट पे हमने कुछ रिसर्च करना है तो हम क्या करेंगे, उस पर्टिकुलर स्टेट को ज्योग्राफिकल रीजन के हिसाब से तीन से चार पार्ट में डिवाइड करेंगे, फिर वहां से कुछ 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 सैंपल उठाएंगे एंड then उसके ऊपर हम रिसर्च करते हैं ना। तो such type of sampling is known as a stratified sampling. Next आता है हमारे पास यहाँ पे Systematic Sampling. नाम से ही पता पड़ रहा है कि यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक Systematic लाइक सैंपल्स लेंगे एंड then उस पर हम रिसर्च करेंगे, राइट। तो मान लीजिए अगर हमारे पास बहुत बड़ा पॉपुलेशन, उससे हमने यहाँ पे क्या करा, कुछ सैंपल लिया, उस सैंपल को हमने अरेंज किया, फिर हम क्या करेंगे स्टूडेंट पर्टिकुलर सीक्वेंस में हम यहाँ पे क्या करेंगे, सैंपल को सेलेक्ट करेंगे, राइट। जैसे मान लीजिए मैंने टू नंबर का सैंपल लिया, फिर फाइव नंबर का लिया, फिर एट नंबर का लिया, फिर इलेवन नंबर का लिया। तो यहाँ पे एक प्रॉपर इंटरवल में हम यहाँ पे क्या करते हैं, डेटा को सेलेक्ट करते हैं एंड then उसके बाद रिसर्च करते हैं। Such type of sampling is known as a systematic sampling. Student मैं बताना चाह रहा हूं कि जितने भी यहाँ पे probability sampling है इन पे पूरा मैं आपको एक एक लेक्चर के अंदर पूरे मेथड्स को डिस्कस करूंगा, so don't worry about that. या तो सिर्फ मैं टाइप्स को डिस्कस कर रहा हूं, तो आगे हम पूरा इसके अंदर डिस्कस करेंगे। सो सुन बात करेंगे Cluster Sampling के बारे में। तो नाम से पता पड़ रहा है यहाँ पे Cluster वर्ड से कि हम यहाँ पे छोटे छोटे ग्रुप्स बनाएंगे। तो मैं आपके सामने एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं कि एक शहर है जिसके अंदर मुझे यह पता लगाना है कि यार डेंगू के कितने मरीज है, राइट। तो मैं क्या करूंगा, उस शहर को छोटे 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 Cluster में डिवाइड करूंगा। फिर मैं क्या करूंगा, मान लीजिए मैंने सात आठ Cluster में डिवाइड किया, उसमें से कोई दो Cluster में लूंगा और वहां से मैं डेटा उठाऊंगा एंड then उसके ऊपर रिसर्च करूंगा। अब यहां पे एक थोड़ा सा स्टूडेंट को कंफ्यूजन होता है कि सर जो Stratified Sampling है और Cluster Sampling है उसमें क्या डिफरेंस है। तो जो हमारे पास Stratified Sampling होती है वहां पे जब हम ग्रुप बनाते हैं तो उसमें सब में से कुछ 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 लेते हैं, पर Cluster Sampling में ऐसा नहीं। Cluster Sampling में आप क्लस्टर्स बनाते हो, फिर कुछ पर्टिकुलर Cluster में से आप यहाँ पे क्या करते हो, डेटा को लेते हो एंड रिसर्च करते हो। So this is the cluster sampling, right. तो ये इसका एग्जांपल आप अच्छे तरीके से इसको समझ सकते हैं। सो सुन जो नेक्स्ट होता है वो होता है मल्टी स्टेज Sampling. इस नाम से पता पड़ रहा है, जैसे मुझे ये पता लगाना है कि कितने स्टूडेंट ऐसे हैं टेंथ क्लास के जिनको एग्जाम से डर लगता है, कॉन्फिडेंस डाउन हो जाता है। तो यहां पे हम क्या करेंगे, जैसे मान लीजिए हमने ले लिया राजस्थान, राजस्थान में हमने फिर लिया डिवीजन, डिवीजन में फिर हमने लिया डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट में हमने लिया फिर हमारे पास सिटी, सिटी में से फिर हमने लिया यहाँ पे छोटा सा पंचायत है या तहसील है। फिर आप छोटे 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 लेवल में यहाँ पे क्या करते हो, अपने सैंपल को छोटा करते जाते हो एंड then एक लास्ट में जो हमारे पास सैंपल मिलता है उस पर आप यहाँ पे क्या करते हो, रिसर्च करते हो एंड then फिर उसको बताते हो कि हाँ इसका बिहेवियर कैसा। तो अल्टीमेटली जो सैंपल इसको सबसे छोटा से छोटा स्टेज पे लेके जाना एंड then उस पर काम करना, this is known as a multi stage sampling, right. So सुन ये सब हमारे पास types of probability sampling था। सो नेक्स्ट जो क्लास होने वाली है उसके अंदर जितने भी मैंने आपके सामने probability सैंपलिंग्स बताए उनकी पर्टिकुलर एक एक क्लास लूंगा और वहां पे आपको बताऊंगा विद द मैथमेटिकल मेथड्स कि कैसे हम यहाँ पे सैंपलिंग्स को करते हैं प्रोबेबिलिटी, राइट। सो मुझे लगता है आपको ये बहुत अच्छा समझ में आया होगा। और आज मैंने आपके सामने एक ओवरव्यू क्लास ली अबाउट द Sampling. नेक्स्ट जो क्लास होने वाली है जिसके अंदर मैं आपके सामने और भी कंटेंट इसके ऊपर डिलीवर करने वाला हूं। कैसी लगी क्लास प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए। ऐसे और भी वीडियोस आप देखना चाह रहे हैं तो यहाँ जाके देख सकते हैं। अगर आप CSIR NET, GATE, IIT exam की तैयारी कर रहे हो, अपनी शॉर्ट ट्रिक्स को बेहतर बनाना चाहते हैं तो यार यहाँ जाके मेरी वीडियोस को देख सकते हैं और यहाँ जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.